ek chidiya एक पेड़ पर अपना घोंसला बनाकर रहती थी। उसी पेड़ पर कालू कौवा भी रहता था। चिड़िया कालू कौवे से बहुत परेशान थी। वह जब भी अंडे रखती, कालू कौवा उसके अंडे खा जाता था। एक दिन चिड़िया ने सोचा, क्यों न मैं किसी घने खेत में अपने अंडे रखूं। फिर उसने एक खेत में अपना घोंसला बनाया और उसमें अपने अंडे रखें। फिर अंडे से बच्चे निकल आए। एक दिन चिड़िया ने कहा, मैं दाना लेने जा रही हूँ, तुम लोग बाहर मत निकलना।
चिड़िया दाना लेने चली गई। कुछ ही देर बाद वहां पर किसान और उसका बेटा आया। किसान बोला, देखो फसल तैयार हो गई, अब तुम इसे काटना शुरू कर दो। बेटा बोला, ठीक है, मैं कल से काटूंगा। फिर वह दोनों चले गए। जब चिड़िया दाना लेकर आई तो बच्चे चिल्लाने लगे,
माँ माँ, आज किसान और उसका बेटा आया था। किसान कह रहा था, फसल तैयार हो गई है, अब इसे काटना शुरू कर दो। माँ, अभी तो हम उड़ भी नहीं पाते हैं, हम कहाँ जाएंगे?
अच्छा, बेटे ने क्या कहा?
उसके बेटे ने कहा, पिताजी कल से काटूं।
चिड़िया बोली, तुम लोग परेशान न हो, वह नहीं आएंगे। ऐसे ही कुछ दिन और बीत गए। चिड़िया के बच्चे अब बड़े हो रहे थे। फिर कुछ दिनों के बाद किसान और उसका बेटा आया। किसान बोला, फसल तैयार हो गई है, अब इसे काटना शुरू कर दो। बेटा बोला, जी पिताजी, कल से काटूंगा। फिर वह चले गए। जब चिड़िया दाना लेकर आई तो बच्चों ने कहा,
माँ, आज फिर किसान और उसका बेटा आया था। किसान कह रहा था, फसल तैयार हो गई है, इसे काटना शुरू कर दो।
अच्छा, बेटा क्या बोला?
बेटे ने कहा, कल से काटूंगा।
चिड़िया बोली, वह नहीं आएंगे।
माँ, आपको कैसे पता कि वह नहीं आएंगे?
चिड़िया बोली, बेटा जो लोग कल पर काम छोड़ते हैं उनके काम कभी पूरे नहीं होते। फिर एक दिन किसान और उसका बेटा आया। किसान बोला, फसल तैयार हो गई है, हम आज ही इसे काटना शुरू कर देंगे। चिड़िया बोली, किसान आज फसल जरूर काटेगा। बच्चों, अब तुम लोग बड़े हो गए हो, चलो अब उड़ना सीखो। फिर चिड़िया और उसके बच्चे उड़ गए। बच्चों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें अपने काम समय पर करना चाहिए, कोई काम कल पर नहीं छोड़ना चाहिए।